सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। आज हम फोटोसिंथेटिक पिगमेंट के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसे हम प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं। वर्णकों का पढ़ना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है उसमें जो पिगमेंट होते हैं, मुख्य रूप से जो क्लोरोफिल, जिसको हम हरित वर्णक कहते हैं, उसकी मुख्य भूमिका होती है। तो आपके सिलेबस में जितने जो पिगमेंट है, मुख्य रूप से मेन पिगमेंट और एसेसरी पिगमेंट, उनका स्ट्रक्चर और उनके पोजीशन के पोजीशन के बारे में आपके सिलेबस में दिया हुआ है, जिसके बारे में आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं उसकी फोटोसिंथेसिस में मुख्य भूमिका होती है। जिस प्रकार कार्बन डाइऑक्साइड, जल और लाइट आवश्यक है, उसी प्रकार पिगमेंट के बिना प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं हो सकती। तो आज हम फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कौन-कौन से हैं आपके सिलेबस में और उनके स्ट्रक्चर के बारे में अध्ययन करेंगे। <clears throat> जैसा कि आप जानते हो कि जो प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है पौधों में वर्णकों द्वारा ही किया जाता है और जिन्हें हम प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं। जो भी लाइट एनर्जी होती है उसका जो एब्जॉर्प्शन होगा, उस एब्जॉर्प्शन को करने का जो कार्य होगा वो कौन करेंगे? जो भी प्रकाश संश्लेषी या फोटोसिंथेटिक जो पिगमेंट होते हैं वो मुख्य रूप से इसका कार्य करते हैं। और पादप जो होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण करके उसे रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। तो इन सबको अपन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कहते हैं, जो कि वर्ण, जो लाइट को एब्जॉर्ब करने का कार्य करते हैं। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं उन्हें हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। एक तो मुख्य प्रकाश संश्लेषी वर्णक मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, जिसमें क्लोरोफिल मौजूद है। क्लोरोफिल के कितने प्रकार होते हैं, कहाँ कहाँ क्लोरोफिल पाए जाते हैं, किन किन के अंदर क्लोरोफिल पाए जाते हैं, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। और दूसरा जो है उसको हम बोलते हैं एसेसरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, या जिसे हम बोलते हैं सहायक प्रकाश संश्लेषी वर्णक, जिसमें कैरोटीनॉइड्स और फाइकोबिलिन्स है वो मुख्य रूप से सम्मिलित है। अब जो <clears throat> मुख्य जो है वो है क्लोरोफिल, जिसको हम हरित वर्णक बोलते हैं। तो क्लोरोफिल पिगमेंट जो हो रहे हैं ये सबसे महत्वपूर्ण हैं, ये आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण होते हैं, हरे रंग के होते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि जो क्लोरोफिल वर्णक है, अब तक नौ प्रकार के क्लोरोफिल वर्णकों की पहचान हो चुकी है। इन नौ में से chlorophyll A, B, C, D और ई, ये पांच प्रकार के जो वर्णक हैं ये पौधों में पाए जाते हैं। और bacteriochlorophyll A, bacteriochlorophyll B, Chlorobium chlorophyll 650 और क्लोरोबियम क्लोरोफिल 660 ये जीवाणु में पाए जाते हैं। तो नौ प्रकार के जो क्लोरोफिल या हरित वर्णकों की जो अब तक खोज हो चुकी है उसमें से पांच जो हैं वो पौधों के अंदर पाए जाएंगे और चार जो होते हैं वो फोटोसिंथेटिक या जिसको हम लोग प्रकाश संश्लेषी जीवाणु कहते हैं उनके अंदर उपस्थित होते हैं।
थोड़ी सी जानकारी आपको ये भी ध्यान रखनी है कि क्लोरोफिल ए जो होता है वो यूनिवर्सल पिगमेंट होता है। यूनिवर्सल पिगमेंट का मतलब है कि ये लगभग सभी पौधों के अंदर क्लोरोफिल ए है वो आपको देखने को मिलेगा। क्लोरोफिल बी भी है जो व्यापक रूप से आपको देखने को मिलता है, आ, कुछ शैवालों में ये अनुपस्थित होता है। और जो क्लोरोफिल सी, डी और ई ये जो है कुछ एल्गी के अंदर क्लोरोफिल ए के साथ आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन क्लोरोफिल सी, डी और ई है जो हायर प्लांट या उच्च पादपों में एब्सेंट होते हैं। तो टोटल पाँच प्रकार के जो क्लोरोफिल पाए जाते हैं उसमें उच्च पादपों में क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी ये दोनों पिगमेंट है, यह महत्वपूर्ण है और इनकी संरचना के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। अब जो क्लोरोफिल होते हैं इनके और भी हम करेक्टर पढ़ेंगे। ये कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं, ये इनका एक मुख्य जो लक्षण होता है ये भी होता है। और इनमें भी आपको ये ध्यान रखना है कि जितने जो क्लोरोफिल है उसमें से क्लोरोफिल ए की जो विलायकता होती है वो सबसे अधिक होती है बाकी जो पिगमेंट होते हैं उनसे। अब क्लोरोफिल की संरचना को समझने से पहले कि इनके मॉलिक्यूल किस जगह स्थित होंगे, कहाँ किस तरह से ये कार्य करते हैं, तो आपको थोड़ी सी जानकारी जो हरित लवक है या क्लोरोप्लास्ट जिसको हम कहते हैं उसके बारे में आपको जानकारी होनी ज़रूरी है। आप इस डायग्राम में देखेंगे क्लोरो क्लोरोप्लास्ट या जिसको हम लोग हरित लवक कहते हैं उसकी संरचना को दिखा रखा है। अल्ट्रा स्ट्रक्चर है, आप देखेंगे कि इसमें आप देखें दो मेम्ब्रेन दिखा रखी है, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। तो क्लोरोप्लास्ट जो है वो दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है और प्रत्येक जो कला है जैसे इनर मेम्ब्रेन हुई या आउटर मेम्ब्रेन हुई, इसकी जो चौड़ाई होती है पचास से लेके एटी एंगस्ट्रॉम तक होती है। आ, इसमें से आ, जो दोनों कलाओं के मध्य का जो स्थान है उसे हम इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं और इसे पेरीप्लास्टियल स्पेस भी कहते हैं, जो इन दोनों कलाओं के मध्य आपको दिखाई दे रही है। अब अब अगर इसकी अंदरूनी भागों का वर्णन करें तो इसे दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। एक भाग को हम बोलते हैं स्ट्रोमा और एक भाग को हम बोलेंगे ग्रेना। यहाँ ग्रेनम दिखा रखा है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ग्रेना। दो भाग है मुख्य रूप से क्लोरोप्लास्ट के अंदर। ये हम इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि आपको क्लोरोफिल जो पिगमेंट के बारे में हम अध्ययन कर रहे हैं उसकी एग्जैक्ट पोजीशन क्लोरोप्लास्ट में किस जगह होती है। और ये स्ट्रक्चर इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि जब हम आगे लाइट रिएक्शन पढ़ेंगे तो आपको अच्छी तरह से प्रकाश जो लाइट रिएक्शन या प्रकाशिक अभिक्रिया है वो समझ में आ जाए। अब जो स्ट्रोमा है जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये स्ट्रोमा लिख रखा है, ये मुख्य रूप से ये मैट्रिक्स वाला भाग है, ये हेट्रोजीनस यानी विषमांग प्रोटीन युक्त तरल पदार्थ इसमें भरे रहते हैं। स्ट्रोमा में जो सेवेंटी एस है, राइबोसोम आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं, ये भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इसके अलावा हम्म, हम्म, डीएनए अणु, ये भी देखें आप, क्लोरोप्लास्ट डीएनए ये आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, डीएनए के मॉलिक्यूल होते हैं। इसके अलावा निम्न अणुभार के आरएनए मॉलिक्यूल भी इसमें उपस्थित होते हैं। कई ऑस्मियोफिलिक कणिकाएँ उपस्थित होती हैं, तेल की बूंदें भी इसमें संचित रहती है।
अब स्ट्रोमा का जो मुख्य भाग है इसमें आपको यहाँ दिखाई दे रहा है लेमिला, या जिसे हम लेमिली भी कह सकते हैं, स्ट्रोमा पटलिका भी कहते हैं, वो आपको दिखाई दे रही है। ये मुख्य रूप से स्ट्रोमा का भाग होता है, इसे हम लेमिलिया को फ्रेट एफ आर ई टी भी कहते हैं। तो ये भी आपको इस बीच बीच में दिखाई दे रही है, जैसे इस तरह से ये, ये दिखाई दे रही है या ये डायग्राम में आपको दिखाई दे रही है। अब स्ट्रोमा में मुख्य रूप से प्रकाश की जो डार्क रिएक्शन होती है वो होगी। तो पहला जो भाग है क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रोमा, उसमें डार्क रिएक्शन या अप्रकाशिक अभिक्रिया होती है। इसके अतिरिक्त इस भाग में लिपिड, प्रोटीन या न्यूक्लिक अम्ल भी उपस्थित हो सकते हैं। तो जैसा कि हमने पहला देखा कि क्लोरोप्लास्ट का जो पहला पार्ट है वो है स्ट्रोमा। दूसरा भाग है जिसको हमने ग्रेना कहा, या यहाँ इसमें आपको ग्रेनम दिखाई देता है। ये सबसे महत्वपूर्ण और जटिल भाग है और इस भाग में लाइट रिएक्शन जो होती है वो होगी। ग्रेना जो होता है, आप ये देखें कि प्रत्येक क्लोरोप्लास्ट में 40 से लेकर 60 ग्रेनम, ये देखें जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है एक नंबर, ये दूसरा दिखाई दे रहा है, ये तीसरा दिखाई दे रहा है, ये चौथा दिखाई दे रहा है, ये पांचवा, जो मैं सर्कल बना रहा हूँ, ये सारे के सारा जो पोर्शन है ग्रीन ग्रीन जो आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है, सारा का सारा जो ग्रीन पोर्शन है वो कौन सा है, ग्रेनम दिखाई दे रहा है। तो 40 से लेकर 60 तक ग्रेनम, ग्रेनम सिंगल सिंगुलर जो होता है, जैसे मान लो एक वाले को एक मैंने सर्कल कर रखा है, इसको मैं ग्रेनम कहूँगा। तो 40 से लेकर सिक्सटी, सिक्सटी ग्रेनम उसमें उपस्थित होता है। ग्रेनम की पटलिकाएँ जो होती है लेमिली, जिसको पटलिकाएँ बोलते हैं, वो एक के ऊपर एक सिक्के का जैसे स्टॉक होता है उसकी भांति व्यवस्थित होती है। और एक ग्रेनम, जैसे ये मान लो मैंने दिखा रखा है, ये एक ग्रेनम दिखाया और एक ग्रेनम, तो ये आप देखें ये विभिन्न स्प्रेड पटलिका द्वारा जुड़ा रहता है, जिसे हम लेमिली भी कह सकते हैं या जिसे हम फ्रेट भी कह सकते हैं। अब एक स्ट्रोमा जो लेमिली होती है, एक ग्रेनम के साथ साथ दूसरे ग्रेनम का भी वो भाग बनाती है तथा इन स्थानों पर ग्रेना पटलिकाओं और स्ट्रोमा पटलिका में कोई विभेदन भी नहीं होता। कई जगह पता भी नहीं लगेगा, जैसे इस जगह आपके जो लेमिली आपको दिखाई दे रही है ग्रेना से जुड़ी हुई है, तो आपको ये आइडेंटिफिकेशन नहीं कर सकते कि ये, क्योंकि बेसिक रूप से स्ट्रोमा सॉरी ग्रेनम की जो पटलिका हैं और फ्रेट्स जो पटलिका हैं वो स्ट्रक्चरली या संरचनात्मक रूप से समान होती है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि एक ग्रेनम के अंदर 10 से लेकर 100 पटलिकाओं का जो स्टॉक है वो हो सकता है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि प्रत्येक पटलिका या इस पट्टिका को हम दूसरा नाम बोलते हैं थाइलेकोइड, ये भी आपको याद रखना है, थाइलेकोइड, इसको आप थाइलेकोइड भी कह सकते हो। थाइलेकोइड है दो कलाओं से मिलके बना होता है, इनके मध्य में ल्यूमेन भरा रहता है और इस ल्यूमेन में कई जल या घुलनशील लवण घुले रहते हैं। तो थाइलेकोइड कला के अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि थाइलेकोइड हम इसलिए पढ़ रहे हैं या क्लोरोप्लास्ट की संरचना इसलिए पढ़ रहे हैं कि थाइलेकोइड कला में जो क्लोरोफिल के बारे में जो अध्ययन करने जा रहे हैं या अन्य जो वर्णक है जो कैरोटीनॉइड हुए या और भी हुए, वो इस मेम्ब्रेन में उपस्थित होंगे। कहाँ उपस्थित होते हैं, किस प्रकार से उपस्थित होते हैं, इसके बारे में हम अध्ययन करें। आप ये देखें, ये एक डायग्राम बना रखा है और इस डायग्राम में थाइलेकोइड की जो मेम्ब्रेन है उसको विस्तृत रूप से बता रखा है। और प्रत्येक पटलिका में आप देखेंगे कि दो प्रोटीन परत, एक प्रोटीन परत ये दिखाई दे रही है और दूसरी प्रोटीन परत ये दिखाई दे रही है। तो दो प्रोटीन परतों के मध्य लिपिड की जो है वर्णकों की एक द्विआण्विक परत है वो आपको दिखाई, अथवा एक मतलब अपन कह सकते हैं दो एक अणु परत आपको इनके मध्य दिखाई दे रही है। और लिपिड वर्णक परत में क्लोरोफिल हुए, कैरोटीनॉइड हुए, आप देखें ये क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल उपस्थित हैं। तो ये जो पोर्शन है यहाँ से लेके यहाँ तक ये है, ये क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल आपको दिखाई दे रहा है। इसके साथ में ये लाइन दिखा रखी है, ये कैरोटीनॉइड है। इसके अलावा आपको इसमें फॉस्फोलिपिड भी मुख्य रूप से दिखाई देते हैं। तो हम लोगों ने क्लोरोप्लास्ट की संरचना इसलिए पढ़ी कि इसके अंदर ग्रेना, ग्रेना के अंदर थाइलेकॉइड, थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन और मेम्ब्रेन के अंदर के जो क्लोरोफिल के जो मॉलिक्यूल है वो आपको इस प्रकार से दिखाई देते हैं। तो बेसिक रूप से जब आप देखोगे क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल आपको इस प्रकार से दिखाई दे रहा है, ये देखें, ये जैसे ये दिखाई दे रहा है, ये क्लोरोफिल का एक मॉलिक्यूल, इसी प्रकार ये दूसरा, तीसरा, बहुत सारे मॉलिक्यूल आपको इसमें व्यवस्थित दिखाई दे रहे हैं। ये जो क्लोरोफिल के जो मॉलिक्यूल होते हैं इसमें ये वाला जो पोर्शन होता है ऊपर वाला, इसको हम बोलते हैं हेड, या इसको हमने पोरफायरिन हेड कहते हैं। इसकी संरचना हम आगे पढ़ेंगे। तो पोरफायरिन जो हेड होता है वो प्रोटीन परत की तरफ, और एक जो टेल होती है जिसको हमने एक लाइन से दिखा रखा है, इस टेल, ये जो टेल होती है ये फाइटोल टेल जो है वो पूंछ है वो अंदर की मानी जाती है। तो ऐसा माना जाता है कि जो प्रकाश संश्लेषण की जो प्रकाशिक अभिक्रिया होती है वो कहाँ संपन्न होती है, थाइलेकॉइड में होती है। और इस प्रकाशिक अभिक्रिया से जो एटीपी या जो भी को एंजाइम होते हैं वो थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन से मैट्रिक्स में विसरित होते हैं और वहाँ पे सी थ्री साइकिल द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण किया जाता है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा ये देखा कि हरित लवक की संरचना और हरित लवक के अंदर किस प्रकार से क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल है वो उपस्थित होते हैं। अब हम वापस अपने जो हेड टॉपिक है उस पर आते हैं, क्लोरोफिल का जो मेन संरचना है या जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में। इसका जो स्ट्रक्चर था वो studied by Willstätter, Stahl and Fischer, ये तीन वैज्ञानिक थे। 1912 में इसकी संरचना का विस्तृत रूप से उन्होंने अध्ययन किया था। आपको ये ध्यान रखना है कि सभी क्लोरोफिल जो अणु होते हैं, चाहे वो A B C D E जो भी हो, उस अणुओं में यहाँ पे जो हम दो मुख्य रूप से क्लोरोफिल ए और बी के बारे में विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। उनमें एक हेड होता है और एक टेल में विभेदन होगा। जो भी क्लोरोफिल का अणु होता है उसमें हेड और टेल में हम विभेदन कर सकते हैं। अब इस हेड को जो है उसको पोरफायरिन हेड कहते हैं। इसके मध्य में एक मैग्नीशियम का परमाणु होता है और इस परमाणु के चारों तरफ चार पायरोल रिंग उपस्थित होती है और एक नॉन पायरोल रिंग भी उपस्थित होती है। आप ये देखें, ये देखें, इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये एक स्ट्रक्चर बना रखा है यहाँ पे, और इसमें से ये जो पोर्शन है ये पोरफायरिन हेड होगी और ये होगी फाइटोल टेल। अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के हिसाब से इसको व्यवस्थित करें तो ये ऊपर वाली जो पोर्शन है ये पोरफायरिन हेड है और ये वाली फाइटोल टेल है। कितने कार्बन होंगे, कितने हाइड्रोजन होंगे, इसका भी हम विस्तृत रूप से आगे अध्ययन करेंगे। तो बेसिक सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि पोरफायरिन हेड है वो किस प्रकार, जैसा कि आपने पहले बताया था कि पोरफायरिन हेड होता है वो बाहर की तरफ प्रोटीन की तरफ व्यवस्थित होता है और फाइटोल टेल जो होती है वो अंदर की तरफ इसमें व्यवस्थित होती है। अब वापस इसमें आ जाए, प्रत्येक पायरोल रिंग में एक नाइट्रोजन का परमाणु उपस्थित होता है और जिसके द्वारा वलय मैग्नीशियम परमाणु से उपसहसंयोजक बंध, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिसको हम बोलते हैं उसके द्वारा वो नाइट्रोजन परमाणु है वो मैग्नीशियम से जुड़ा रहता है। अच्छा, क्लोरोफिल के जो हेड है वो टेट्रापायरोलिक भी कहते हैं और इसकी जो साइज आमाप होती है 15 एंगस्ट्रॉम इंटू लंबाई और चौड़ाई है वो 15 एंगस्ट्रॉम इंटू 15 एंगस्ट्रॉम होती है। ये आपको इसमें दिखाई देती है। अच्छा, पायरोल जो रिंग होगी, पायरोल रिंग का मतलब ये था कि जिसमें चार कार्बन और एक नाइट्रोजन का परमाणु है वो उपस्थित होता है। वापस आप डायग्राम में देखें, यहाँ पे ये देखें कि ये देखें, ये देखें, ये इस डायग्राम के अंदर ये जो सेंटर के अंदर आपको मैग्नीशियम का परमाणु दिखाई देगा और प्रत्येक मैग्नीशियम का परमाणु नाइट्रोजन के परमाणु से आपको जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, इसके अलावा थोड़ा सा अगर इसको एनलार्ज करके हम लोग देखें यहाँ पे, तो आप ये देखें ये एक रिंग होगी, ये दूसरी रिंग होगी, ये तीसरी रिंग होगी और ये चौथी रिंग होगी। चार पायरोल रिंग आपको दिखाई दे रही है। सेंटर के अंदर आपको मैग्नीशियम का परमाणु दिखाई दे रहा है और नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल द्वारा ये आपको इसमें आपस में जो संरचना है वो कोऑर्डिनेट या उपसहसंयोजक बंध द्वारा जुड़ी हुई आपको दिखाई दे रही है। और ये जो संरचना है इसमें इसको थोड़ा सा मैं, हाँ, अब आप देखें ये इसकी लंबाई और ये इसकी चौड़ाई, तो ये 15A और 15A आपको यहाँ भी दिखाई दे रहा है। तो इस पूरी संरचना को हम बोलते हैं पोरफायरिन हेड। वापस इसमें आ जाओ, आ, हेड के पायरोल रिंग के साथ एल्कोहल की एक श्रृंखला जिसमें कार्बन के 20 मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन के 39 और हाइड्रोक्सिल आयन जो, जो होते हैं वो कितने होते हैं, ओ एच है वो एक होता है, जुड़ी रहती है। इसे फाइटोल टेल भी कहते हैं। ये फाइटोल टेल है, एल्कोहलिक होती है और ये बीस एंगस्ट्रॉम इसकी जो है लंबाई इसकी होती है। अब आप इसमें फाइटोल टेल को देखोगे तो ये आपको फाइटोल टेल यहाँ पे दिखाई दे रही है और इस फाइटोल टेल को फॉर्मूले द्वारा इसमें दिखाई देता है। तो इसमें कार्बन की जो संख्या है वो 20 और हाइड्रोजन की जो संख्या 40 और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है वो होगा। आप ये ध्यान रखें, कार्बन 20, हाइड्रोजन 40 और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है वो आपको इसमें दिखाई दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ये आप देखें, ये क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी के अंदर जो अंतर है, या ये जो डायग्राम है यहाँ पे, ये आप देखें, ये एक और दिखा रखा है कि ये मैग्नीशियम का परमाणु है, नाइट्रोजन से किस प्रकार पायरोल रिंग से जुड़ा हुआ है। आप इसमें ये देखें कि जो क्लोरोफिल ए होता है इसमें एल्डिहाइड समूह होता है सी एच ओ, और क्लोरो, सॉरी क्लोरोफिल ए में, क्लोरोफिल बी में सी एच होता है और क्लोरोफिल ए में सी एच थ्री समूह है वो जुड़ा रहता है। हम्म, ये देखें, यहाँ फॉर्मूला दे रखे हैं। क्लोरोफिल ए का जो फॉर्मूला होता है इसमें आप लिखें कार्बन 55, हाइड्रोजन 72, ऑक्सीजन 5, नाइट्रोजन 4 और मैग्नीशियम का एक परमाणु। और क्लोरोफिल बी में कार्बन 55, हाइड्रोजन की संख्या 70 है, ऑक्सीजन के 6, नाइट्रोजन के 4 और मैग्नीशियम का एक परमाणु, ये दोनों के दे रखे हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि क्लोरोफिल ए में दूसरी जो पायरोल रिंग के साथ मेथाइल ग्रुप होता है और क्लोरोफिल बी में एल्डिहाइड समूह जुड़ा रहता है, जैसा कि इससे पहले वाले जो हमने डायग्राम देखा था उसमें देखा था। तो बेसिक रूप से आप ये ध्यान रखें कि पोरफायरिन हेड और फाइटोल टेल किस प्रकार से इनकी संरचना होती है, कितनी इसकी लंबाई होती है और किस प्रकार से मैग्नीशियम का परमाणु नाइट्रोजन के परमाणु से जुड़ा रहता है। ये बेसिक रूप से आपको ध्यान रखना है। अगर आप इस पूरी जो संरचना है उसमें इस डायग्राम के द्वारा भी आप जो इसका मूलानुपाती सूत्र है वो लिख के और इस डायग्राम के द्वारा भी इस संरचना को आप लोग समझा सकते हैं। अब जो क्लोरोफिल के जो मॉलिक्यूल होते हैं दोनों ही वर्णक जिसमें क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी है, विजिबल स्पेक्ट्रम हम देखेंगे 430 नैनोमीटर से 760 नैनोमीटर की जो लाइट होती है जिसको हम आंखों से देख सकते हैं, एनएम बोलते हैं इसको, एनएम, ये जो लाइट होती है ये विजिबल स्पेक्ट्रम के अंदर आती है। तो इस स्पेक्ट्रम में से जो दोनों वर्णक यानी क्लोरोफिल ए और बी है, नीले बैंगनी और नारंगी लाल प्रकाश को सर्वाधिक एब्जॉर्ब या अवशोषित करते हैं और हरे पीले प्रकाश को सबसे कम अवशोषित करते हैं। इसको हम एक्शन स्पेक्ट्रा के नाम से भी जानते हैं। तो आगे जब हम विभिन्न प्रकार के जो पिगमेंट है जिसमें क्लोरोफिल ए हुए, बी हुए या कैरोटिनॉइड्स के जो टाइप या फाइकोबिलिन्स का पढ़ेंगे तो उसमें एक ग्राफ द्वारा मैं समझाने का प्रयास करूंगा कि ये जो दोनों वर्णक है किसको मैक्सिमम रूप से एब्जॉर्ब करते हैं और किस वेवलेंथ को मिनिमम रूप से एब्जॉर्ब करते हैं। तो आज हमने क्लोरोफिल के वर्ण के बारे में अध्ययन किया। नेक्स्ट चैप्टर में मैं आपको कैरोटिनॉइड, फाइकोबिलिन्स और क्वांटोसोम के बारे में जानकारी दूंगा। धन्यवाद।